है acid rain. तो acid rain के बारे में आपने काफ़ी सुना होगा, acid rain क्या होती है। तो देखिए नाम से ही पता लग रहा है और आप आराम से बता भी सकते हो कि acid rain क्या होती है। वह रेन जिसमें acids होते हैं उसे acid rain बोला जाता है। तो आपने acid rain के बारे में जो damaging effects हैं उनके बारे में भी काफ़ी सुना होगा कि मार्बल को काट देती है और कैल्शियम कार्बोनेट की जो भी चीज़ें होती हैं उनको ये बिल्कुल ख़त्म कर देती है। इस तरह से बहुत सारे इसके damaging effects होते हैं जो हम इसमें पढ़ लेते हैं। Are you familiar with the term acid rain? Acid rain के बारे में आप फैमिलियर हैं। Have you ever heard about damaging effect of acid rain? Acid rain के damaging effects के बारे में आपको पता है, इनके बुरे प्रभावों के बारे में या जो इनसे नुकसान होते हैं, किससे acid rain से जो नुकसान होते हैं उनके बारे में क्या आपको पता है, क्या आपने सुना है? एज the name indicates, जैसे कि इसका नाम से ही पता लगता है कि वह रेन, acid rain क्या होती है, वह रेन जिसमें excess of acids होते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा acids होते हैं, उसे acid rain बोला जाता है। Where do these acids come from, और ये acids आए कहाँ से हैं, कहाँ से आ जाते हैं ये acids जो कि रेन में मिक्स हो जाते हैं। The rain becomes acidic because carbon dioxide, sulphur dioxide and nitrogen dioxide which are released into air as pollutants. कि भाई रेन तो गिरती रहती है, ऐसे ही बारिश आती है तो उसमें एनवायरनमेंट में जो carbon dioxide होती है वो और sulphur dioxide होती है वो और nitrogen dioxide, ये तीनों गैसेज जो कि एयर में होती हैं, ये तीनों जो बारिश का पानी होता है उसके अंदर ये मिक्स हो जाती हैं, डिजोल्व हो जाती है, उसके अंदर ये घुल जाती हैं। तो जब carbon dioxide उसके साथ घुलता है, बारिश का जो पानी होता है carbon dioxide उसमें घुलता है तो carbonic acid बनता है, sulphur dioxide गैस घुलती है तो sulphuric acid बनता है और nitric acid बनता है nitrogen dioxide से। nitrogen dioxide जब रेन के साथ डिजोल्व हो जाती, घुल जाती है तो nitric acid बनते हैं। तो ये देखिए carbon dioxide गैस और sulphur dioxide गैस और nitrogen dioxide गैस, ये सभी जब रेन की ड्रॉप्स के साथ, मतलब बारिश की जो बूंदें होती हैं उनके साथ जब ये डिजोल्व होती हैं, उनके साथ घुलती हैं, तो एक तो carbonic acid बनता है, sulphuric acid बनता है और nitric acid बनता है। और ये जो तीनों ही acids हैं काफ़ी ख़तरनाक होते हैं, ये तीनों ही acid. Acid rain can cause damage to buildings, historical monuments, plants and animals. और जो acid rain होती है उससे buildings को भी नुकसान होता है, buildings को डैमेज कर सकती हैं। और historical monuments जो मार्बल के बने होते हैं उनको भी ये डैमेज कर देती हैं। और plants और animals के लिए भी ये नुकसानदायक होती है। तो acid rain से हम कैसे बच सकते हैं कि हम पोल्यूशन कम करें, इन pollutants को एयर में कम करें, तभी acid rain को कम किया जा सकता है। भाई रेन तो काफ़ी ज़रूरी है, रेन को हम ख़त्म थोड़ी करना चाहेंगे। रेन तो, बारिश तो आती रहनी चाहिए क्योंकि वो plants के लिए अच्छी होती है, लेकिन उसमें ये acid नहीं घुलने चाहिए। और ये acid घुलना कब बंद करेंगे? जब acid बनेंगे ही नहीं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि carbon dioxide या sulphur dioxide और nitrogen dioxide ना बने, यानी एयर पोल्यूशन ना हो, तो इससे acid rain से बचा जा सकता है, acid rain के नुकसानों से बचा जा सकता है। तो यहाँ तक acid rain आपको समझ आ गया होगा।